नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने channel Doorstep Education Point पर। उम्मीद करता हूं आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे। आज की वीडियो में हम SST CTET के कुछ पुराने प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। ये प्रश्न आपके एग्जाम ctet एग्जाम की मैं बात कर रहा हूं। 2023 में अगस्त के महीने में जो ctet का पेपर कंडक्ट करवाया गया था उसमें जो प्रश्न आए थे उन्हीं प्रश्नों को आज की क्लास में डिस्कस करने वाले हैं। ctet की परीक्षा जो कि 2024 में जनवरी के महीने में कंडक्ट होने वाली है, उस एग्जाम को ध्यान में रखते हुए इस क्लास को हम बना रहे हैं। आपने इन क्लास में बताए गए प्रश्नों को ध्यान से सुनना और समझना है ताकि आपकी समझ और अंडरस्टैंडिंग बढ़ सके, जिसके कारण आपके एग्जाम में नंबर भी बढ़ेंगे। बड़े ही आसान तरीकों से सभी प्रश्नों के जितने भी ऑप्शन दिए गए हैं सभी को बहुत अच्छे ढंग से डिस्कस करेंगे। वीडियो की शुरुआत करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस तरह के वीडियोस प्राप्त करते रहने के लिए बेल आइकन प्रेस कर लें। तो शुरुआत करते हैं आज की हमारी क्लास की। आज का हमारा पहला प्रश्न है, choose the false statement from the following statement on energy resources, कि आपने नीचे दिए गए कथनों में से एक सेंटेंस ऐसा चुनना है जो कि एनर्जी रिसोर्सेज की अगर हम बात करें, किसकी बात करेंगे, ऊर्जा संसाधनों की बात करेंगे, तो उसके लिए गलत बात कही गई होगी। ऑप्शंस को पढ़ लेते हैं, फिर हम हिंदी में भी पढ़ेंगे। Biogas causes green house effect, biogas green house प्रभाव का कारण होती है। ऑप्शन नंबर दो में लिखा है solar energy is renewable energy, सौर ऊर्जा नवीकरणीय ऊर्जा है। ऑप्शन नंबर तीन टाइडल एनर्जी इज एग्जॉस्टेबल, कि ज्वारीय ऊर्जा समाप्य होती है, कि ये खत्म हो जाती है। ऑप्शन नंबर चार में लिखा है wind energy is a non polluting, कि पवन ऊर्जा प्रदूषण मुक्त होती है। इसमें आपने बताना है कौन सी बात गलत है, असत्य है। सबसे पहले हम देखेंगे कौन सी बात इसमें सत्य है। ऑप्शन नंबर चार को देखते हैं कि जो हम हवा से हवा से हम क्या करते हैं, ऊर्जा का उत्पादन करते हैं। मान लीजिए बड़े-बड़े पंखे लगे होते हैं, तो जब भी हवा चलती है उसमें कह सकते हैं कि उससे हम इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं, बिजली उत्पादन करते हैं। तो ये बात तो ठीक लिखी है। सो चार ऑप्शन कह सकते हैं कि ये तो फॉल्स स्टेटमेंट नहीं है, तो मतलब इसको कह सकते हैं कि ये तो आपका जवाब होगा नहीं। इसके बाद देखते हैं biogas causes green house effect. सबसे पहले समझ लेते हैं ग्रीन हाउस इफेक्ट होता क्या है। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं हमारी धरती क्या है, हमारी धरती में एटमॉस्फेयर की काफी सारी लेयर्स देखने को मिलती हैं। कल की वीडियो में भी हमने उनकी बात की थी। तो हमारी धरती के आसपास एक हवा की चादर लगी हुई है, ब्लैंकेट लगी हुई है। ग्रीन हाउस इफेक्ट की वजह से हमारी जो धरती है उसमें गर्मी वगैरह ट्रैप होकर रह जाती है, जिसके कारण रहने लायक एनवायरनमेंट, रहने लायक जो गर्मी है वो हमारे प्लेनेट को मिलती रहती है, जिसके कारण कह सकते हैं कि ज़्यादा ठंड देखने को नहीं मिलती हमारी इस धरती पर, रहने लायक एनवायरनमेंट आपको देखने को मिलता है। अगर ऐसा नहीं होगा तो हमारी जो धरती है, सभी लोग हैं वो क्या हो जाएंगे, बर्फ में जम जाएंगे। सो बायोगैस क्या है, ये कॉजेस ग्रीन हाउस इफेक्ट, कि ये ये भी बात बिल्कुल फिर ठीक लिखी है, तो ये जवाब तो आपका होगा नहीं। सोलर एनर्जी की बात कही जा रही है कि जो सौर ऊर्जा होती है, सूरज की रोशनी से जो एनर्जी प्रोड्यूस की जाती है, तो इसकी बात कही जा रही है कि ये तो एक रीन्यूएबल एनर्जी है, आप इसको दोबारा से क्या कर सकते हैं, आ, क्या रिन्यूएबल किया जा सकता है, दोबारा से बनाया जा सकता है। जैसे कि सूर्य की रोशनी तो कभी खत्म होने नहीं वाली, अगर आप उसको यूज करोगे फिर भी वो आती रहेगी, ना करो फिर भी वो आती ही रहेगी। सो इसको कह सकते हैं कि एक रिन्यूएबल एनर्जी है। तो ये बात भी यहाँ पर आपकी क्या है, सही है, मतलब इस क्वेश्चन के हिसाब से आपका ये जवाब तो होने नहीं वाला। थर्ड क्वेश्चन में लिखा है टाइडल एनर्जी is exhaustible, कि ज्वारीय ऊर्जा क्या होती है, सूर्य का कह सकते हैं जो सूर्य और चंद्रमा होता है, इनकी वजह से गुरुत्वाकर्षण बल आपको धरती पे देखने को मिलता है, उसको आप ज्वारीय ऊर्जा बोलते हो। जब समुद्र का पानी का जो लेवल है वो ऊपर आ जाएगा, नीचे चला जाएगा, इस बल के कारण, ज्वारीय ऊर्जा के कारण। सो इसको तो खत्म नहीं किया जा सकता। सो ये एग्जॉस्टेबल नहीं होती, ये रिन्यूएबल एनर्जी होती है, टाइडल एनर्जी। सो आपका थर्ड जवाब यहां पर गलत लिखा है, ये एग्जॉस्टेबल नहीं होती, ये रिन्यूएबल एनर्जी होती है। सो ऑप्शन नंबर तीन, ज्वारीय ऊर्जा समाप्त नहीं होती। ठीक है जी। सो ऑप्शन नंबर तीन पर आप लगाएंगे टिक और हम चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न इसमें पूछा जा रहा है, which of the following means of transport is cheapest for carrying heavy loads and bulky goods over long distances, कि निम्नलिखित में से यातायात का कौन सा साधन अधिक दूरी में भारी एवं बड़े आकार वाले सामानों को ढोने के लिए सबसे सस्ता है? क्या वो वाटरवेज है? मान लीजिए आपने बहुत भारी सामान एक जगह से दूसरी जगह लेकर जाना है और डिस्टेंस जो है, दूरी है, वो काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती है, तो सबसे अच्छा कह सकते हैं कि मार्ग कौन सा होने वाला है? क्या वो वाटर मार्ग होगा, जल मार्ग, या फिर वो रेलवेज होगा, रेल मार्ग, एयरवेज होगा, वायु मार्ग, या फिर रोडवेज होगा, सड़क मार्ग। इस सही, इस प्रश्न का सही जवाब आपका होने वाला है वाटरवेज। ऑप्शन नंबर एक पर आप क्लिक करेंगे, टिक करेंगे, क्योंकि जल मार्ग सबसे सस्ता होता है और ये कह सकते हैं कि इसमें फ्यूल की भी कह सकते हैं, जैसे रेल मार्ग इसके कंपैरिजन में थोड़ा सा ज़्यादा महंगा देखने को मिलेगा, बट वाटरवेज इसके मुकाबले ये ज़्यादा सस्ता होता है। सो ऑप्शन नंबर एक पर आप लगाएंगे टिक। अब चलते हैं अगले प्रश्न पर। Suggest the type of resources we should use more in order to save our environment, कि अपने पर्यावरण को बचाने के लिए जिस प्रकार के संसाधनों का हमें अधिक उपयोग करना चाहिए वह सुझाइए, बताइए। तो आपको क्या लगता है आपके पर्यावरण को बचाने के लिए आपको कौन सा संसाधन है मतलब कि इस्तेमाल उनका करना चाहिए? नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज, अनवीकरणीय संसाधन, रिन्यूएबल रिसोर्सेज नवीकरणीय संसाधन, ह्यूमन मेड रिसोर्सेज मानव निर्मित संसाधन, या फिर एबायोटिक रिसोर्सेज अजैव संसाधन। इसमें बात कही जा रही है कि आपको क्या लगता है एनवायरनमेंट को बचाने के लिए हमने कौन सा संसाधन इस्तेमाल करना चाहिए। सही जवाब होगा इसका रीन्यूएबल रिसोर्सेज, जैसे कि सूरज की रोशनी, हवा से उत्पन्न होने वाली बिजली, टाइडल एनर्जी की वजह से उत्पन्न होने वाली बिजली, इन एनर्जी कह सकते हैं ये जो इससे एनर्जी इकट्ठी की जाएगी, बनाई जाएगी, वो तो कभी खत्म होने नहीं वाली। एनर्जी तो खत्म हो जाएगी, बट जिस प्रक्रिया से उसको बनाया जा रहा है वो प्रक्रिया, चाहे वो सूरज की रोशनी हो, हवा की आ, कह सकते हैं हवा की स्पीड हो, हवा की गति हो, पवन ऊर्जा हो, वो तो नहीं खत्म होने वाली। सो नवीकरणीय संसाधनों की मदद से हम क्या कर सकते हैं, अपने एनवायरनमेंट को बचा सकते हैं। इसमें इन्वायरमेंट को ज़्यादा नुकसान भी नहीं होने वाला। सो ऑप्शन नंबर दो को आप लगा देंगे टिक। नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज में जैसे कि पेट्रोलियम आ गया और इस तरह की जो चीज़ें होती हैं, कोयला वगैरह, ये सारी चीज़ें नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज में आ जाएगा। ह्यूमन मेड रिसोर्सेज जो मनुष्यों ने बनाए हैं तो वो चीज़ें भी तो खत्म हो ही जाएंगी एक टाइम पर। एबायोटिक जो रिसोर्सेज होते हैं, अजैव अजैव संसाधन, इसमें खनिज पदार्थ वगैरह को आप इंक्लूड कर सकते हैं। सो ये फोर्थ में आएगा। तो इसमें इन्वायरमेंट को बचाने के लिए हम कौन सा करेंगे, रिन्यूएबल रिसोर्सेज पर आप लगाएंगे टिक। और चलते हैं अगले प्रश्न पर। क्लास एक्टिविटी की बात कही जा रही है कि during a class activity the teacher asked student to select dolls which identified closely with Adivasis. Most of the students picked up doll wearing colorful clothes, uh, headgear and in dancing postures. What does this behavior demonstrate? कि एक कक्षा गतिविधि के समय शिक्षक ने विद्यार्थियों से आदिवासियों जैसी दिखने वाली गुड़िया का चयन करने के लिए कहा। अधिकांश विद्यार्थियों ने रंग बिरंगे कपड़े पहने हुए, सिर पर मुकुट लगाए और नृत्य मुद्रा वाली गुड़िया उठा ली। यह व्यवहार क्या दिखाता है? क्या यह डिस्क्रिमिनेशन है, भेदभाव? क्या यह स्टीरियोटाइप है, रूढ़िवाद, या फिर प्रोग्रेसिवनेस है, प्रगतिशीलता, या फिर ये प्रेजुडिस है, पूर्वाग्रह? सो यहाँ पर बात कही जा रही है कि एक कक्षा में जब बच्चों को कहा गया कि आपने इन डॉल्स को सिलेक्ट करना है जो कि आदिवासी से संबंध रखती हो, तो बच्चों ने रंग बिरंगे कपड़े पहने वाली गुड़िया को चूज कर लिया। तो इससे क्या पता लगता है, ये एक स्टीरियोटाइप है, रूढ़िवाद है। ये चैप्टर भी हमने पढ़ा था जिसमें मैंने आपको बताया था कि टीवी में या फिर मीडिया में, मेन स्ट्रीम मीडिया में आदिवासियों की एक ऐसी छवि बना दी गई है जिसमें उन्हें ऐसे दिखाया जाता है कि इनको कुछ नहीं आता, ये सिर्फ नाच गाना करते हैं, रंग बिरंगे कपड़े पहन के रखते हैं। बट ये बातें नहीं बताई जाती कि उनको जंगलों में जड़ी बूटियां हैं या फिर जीव जंतु हैं, इनके बारे में कितनी ज़्यादा उनको नॉलेज है, कितना ज्ञान है, जंगलों की रक्षा करते हैं ये लोग। सो पॉजिटिव बातें तो नहीं बताई जाती।
बट नेगेटिव बातें बताई जाती है, जिसकी वजह से एक स्टीरियोटाइप बना हुआ है आदिवासियों के बारे में। सो ऑप्शन नंबर दो आपका सही जवाब होगा। अब चलते हैं अगले प्रश्न पर। Bring prejudice towards someone implies, किसी के प्रति पूर्वाग्रही होने का अर्थ क्या है? सो यहाँ पर प्रेजुडिस का मतलब पूछा जा रहा है कि टू जज समवन नेगेटिवली, कि उन्हें नकारात्मक रूप से देखना, टू कंसीडर देम सुपीरियर, कि उन्हें उत्तम मानना, श्रेष्ठ मानना कि वो बहुत ही अच्छे हैं, to disrespect those who are different, उन लोगों का क्या करना, अनादर करना जिन्हें लगता है कि हमें लगता है कि जो भिन्न है अलग है, to discriminate against member of a group, हमें क्या करना है कि समूह के सदस्यों के विरुद्ध भेदभाव करना है। आपने सही विकल्प चूज करना है। ए सी डी होगा, B C D, A B C D या फिर ए बी सी। आपने एक ऐसा पॉइंट चुनना है जो कि इसमें गलत होगा, बाकी तीन चीजें प्रेजुडिस के बारे में सही कही गई होंगी। सो प्रेजुडिस क्या होता है? जब हम किसी के बारे में एक नेगेटिव विचार मान लेते हैं, जैसे मान लीजिए मैं किसी कंपनी में बॉस हूं और मैंने क्या करना है, रिक्रूट करना है कुछ लोगों को, और मैंने अपने मन में एक विचारधारा बना ली कि जो बूढ़े लोग होते हैं वो काम नहीं कर सकते। तो जब मैं इस बात को दिमाग में रखते हुए अपने लोगों को कह सकते हैं इंटरव्यू पर बुलाऊंगा और उनको जॉब में रखना चाहूंगा, तो मैं ये बात दिमाग में रखूंगा। सो मतलब ये है कि मैंने पहले से ही एक नेगेटिव इमेज उन लोगों की बना ली थी, तो मैं उनको सुपीरियर थोड़ा मानूंगा। तो यहाँ पर कंसीडर देम सुपीरियर जो है होगी बात, ये गलत हो जाएगी, बाकी सारी बातें सही है कि हमें नेगेटिव रूप में देखेंगे उन लोगों को, उनके हम कह सकते हैं आदर सम्मान नहीं करेंगे और समूह के सदस्यों के विरुद्ध भेदभाव हम करेंगे। सो ऑप्शन नंबर बी जिसमें है उसको हम करेंगे गलत, जैसा कि आप देख सकते हैं, और option number A C D कि टू जज देम नेगेटिवली और to disrespect to disrespect those who are different, to discriminate against member of a group. So A C and D, ये पहले ऑप्शन में आपका सही जवाब होगा। ए सी डी पर आप लगा लेंगे टिक और चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला जो प्रश्न है इसमें असर्शन और रीजन दिया हुआ है। सो फेडरल सिस्टम की बात कही गई है। फेडरल सिस्टम में आपको पता है जिसमें शक्तियों के बंटवारे की बात कही जाती है। कौन से शक्तियों शक्तियों के बंटवारे की, जैसे कि local government, central government, state government, तो इनकी बात कही गई है। So federal system fulfil the need and demand of the cultural diversities in India की संघीय व्यवस्था भारत में सांस्कृतिक विविधताओं की आवश्यकताओं तथा मांगों का पालन करती है। तो क्या ये बात सही है? दूसरे में जो रीजन या फिर कारण दिया गया है, it establish multiple level of government in the country, कि यह देश में अभिशासन के बहुलित चरण स्तर स्थापित करती है। तो इसमें जो दोनों बात कही गई है, आप बताइए पहले इसका क्या आंसर होगा, फिर उसके बाद मैं बताऊंगा। तो ये दोनों बात सही कही गई हैं कि जो फेडरल सिस्टम है हमारे भारत का, फेडरल सिस्टम क्या करता है, जरूरतों को पूरा करता है, नीड्स, जो ज़रूरतें होती हैं, जो मांग होती है किसकी, जो कल्चरल डाइवर्सिटीज होती है हमारे भारत में पाई जाती है। अलग अलग भाषाएं बोलने वाले लोग हैं, अलग अलग बैकग्राउंड से संबंध रखने वाले लोग हैं, तो हमारे संविधान में उनकी ज़रूरतों का ध्यान बिल्कुल रखा गया है। और इसके बाद इन्होंने लिखा है it establish multiple level of governance in the country, कि हमारे देश में जो मल्टीपल लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट है वो देखने को मिलती है। तो ये बात ठीक है, लोकल लेवल पर गवर्नमेंट देखने को मिलेगी, स्टेट लेवल पर, फिर यूनियन लेवल पर, तो दोनों बात सही कही गई हैं। बट यहाँ पर लिखा है फेडरल सिस्टम में हमारी जो ज़रूरतें हैं, डिमांड्स हैं, जो कल्चरल डाइवर्सिटीज़ हैं, उनका ध्यान रखा गया है, बट इसको समझा नहीं पा रहा, उसका रीज़न ये नहीं दे पा रहा। सो ये एक जो लाइन है ये दोनों सही है, बट ये रीज़न है उसका वो सही नहीं है, एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा। सो देखते हैं ये कौन से इसके ऑप्शन में जवाब होने वाला है। यहाँ पर लिखा है ए तो सही है बट बी गलत है, तो ये नहीं है। Both A and R are true but R is not correct explanation of A. So option number दो आपका सही है कि ए और आर दोनों सही हैं, बट ए की जो एक्सप्लेनेशन है आर के द्वारा वो अच्छे ढंग से नहीं दी गई। सो, आपने दो ऑप्शन पर लगानी है टिक और हम चलते हैं अगले प्रश्न पर। Which of the following incidents are identified as violative of the scheduled caste and the scheduled tribes prevention of atrocity act 1989। यहां पर 1989 जो एक्ट है S T S C act, निम्नलिखित में से किन घटनाओं की पहचान अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अत्याचार रोकथाम अधिनियम 1989 के उल्लंघन के रूप में की गई है? ऑप्शंस को पढ़ लेते हैं फिर सही जवाब देंगे। Violence by upper caste people against scheduled caste people की ऊंची जाति के लोगों द्वारा अनुसूचित जाति के लोगों के विरुद्ध हिंसा, मार पिटाई, या फिर option number B forcing a member of scheduled caste community to eat obnoxious substance की अनुसूचित जाति समुदाय के सदस्य को आपत्तिजनक पदार्थ खाने के लिए बाध्य करना, या फिर allowing tribal timber merchant, allowing non tribal timber merchant to exploit tribal land की गैर आदिवासी लकड़ी व्यापारियों को जनजातीय भूमि के दोहन की अनुमति देना, कि आप जो होंगे नॉन ट्राइबल लोग उन लोगों को परमिशन देना कि आप क्या कर सकते हैं, हमारी जो जमीन है उस पर आके खेती करिए, ये गैर आदिवासी लोग देंगे गैर आदिवासी लोगों को। या फिर option number D marrying a member of schedule caste community कि अनुसूचित जाति समुदाय के सदस्यों के सदस्यों के साथ विवाह करना। सो इसमें 1989 का जो एस सी एस सी एक्ट है उसमें बात कही गई है। जब हमने ये लेसन पढ़ा था तो मैंने आपको बताया था कि इसमें जो अपर कास्ट के लोग थे उन्होंने वायलेंस किया था शेड्यूल कास्ट के लोगों के साथ। तो उस टाइम पर जब ये कानून बनाया गया था तो इनके पक्ष में बनाया गया था जो S C S T act लोग हैं। तो ये बात यहाँ पर ठीक कही गई है कि इसमें वायलेंस जो होता है अपर कास्ट के लोग अगर लोअर कास्ट के लोगों के साथ करते हैं तो इसमें क्या किया जा सकता है, उन लोगों के खिलाफ कार्रवाई करवाई जा सकती है, एफआईआर लिखवाई जा सकती है। सो ए जवाब तो होने ही वाला है। ऑप्शन नंबर बी में लिखा है कि शेड्यूल कास्ट के लोगों को ऐसी चीज़ें खाने के लिए देना जो कि खाने के लिए बिल्कुल भी सही नहीं है। तो इस एक्ट में इसकी बात भी कही गई है कि ऐसा कोई नहीं कर सकता। और ऑप्शन नंबर तीन में लिखा है कि जो ट्राइबल लोग होते हैं, आदिवासी लोग होते हैं, उनकी जो ज़मीनें हैं उनको गैर आदिवासी लोग नहीं यूज़ कर सकते। सो इसकी बात भी उस कानून में की गई थी। सो ऑप्शन नंबर सी भी आपका सही है। बट ऑप्शन नंबर डी में अगर बात करें, डी में लिखा है कि अनुसूचित जाति के जो लोग हैं वो क्या कर सकते हैं, वो किसी हायर कास्ट के लोगों से अगर शादी कर लेते हैं, तो इसके बारे में कोई बात नहीं कही गई इस कानून में। तो हम कह सकते हैं कि जो आपका ऑप्शन नंबर डी है इसमें शादी की कोई बात नहीं की गई। सो ऑप्शन नंबर डी आपका सही होगा। मतलब ये कि डी आपका गलत है, बाकी तीन सही हैं। अब आप ऑप्शन देख सकते हैं जहां पर ए बी सी दोनों लिखा है और वो ऑप्शन मुझे ऑप्शन नंबर चार में देखने को मिल रही है। सो ऑप्शन नंबर चार आपका बिल्कुल ही सही जवाब होगा। अब हम चलते हैं अगले प्रश्न पर। मिड डे मील से संबंधित एक प्रश्न पूछा जा रहा है। The mid day meal scheme has help to reduce caste prejudice among students and promoted social justice. Explain the statement by choosing the correct option. आपने एमडीएम के बारे में जरूर सुना होगा, जिसे हम मिड डे मील स्कीम कहते हैं। दोपहर में खाना दिया जाता है बच्चों को। ज़्यादातर सरकारी सरकारी स्कूलों में आपने देखा होगा कि बच्चों को जो क्लास पहली से लेकर आठवीं क्लास तक के बच्चे होते हैं उन्हें दोपहर का खाना दिया जाता है मुफ्त में, बच्चे वहां पर आते हैं। तो इसकी वजह से जो जाति के नाम पर भेदभाव किया जाता था उसमें क्या हुआ है, उसको बहुत ज़्यादा कह सकते हैं कि डीमोटिवेट किया गया है, उसकी उस पर रोक लगाई गई है, या फिर वो अपने आप ही ये चीज़ें धीरे धीरे ख़त्म हो रही हैं। सोशल जस्टिस की बात की गई है कि वो भी प्रमोट हो रही है। कैसे, इसके बारे में ही आपने बताना है कि यहाँ पर पहले ऑप्शन में लिखा है कि जो सभी बच्चे होते हैं किसी भी कास्ट से बिलोंग करते हों वो सभी इकट्ठे बैठकर खाना खाते हैं। ऑप्शन नंबर बी में लिखा है कि in many places Dalit women are employed to cook meals, की जो इन स्कूलों में, सरकारी स्कूलों की बात करें या फिर एमडीएम बनाने वाली जो औरतें होती हैं या फिर कर्मचारी होते हैं वो ज़्यादातर दलित महिलाएं होती हैं। मतलब ये कि ये जो महिलाएं होती हैं ये कौन सी जाति से संबंध रखती हैं, शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब्स जाति से संबंध रखती हैं, दलित महिलाएं होती हैं, ये इन जातियों से संबंध रखती हैं, उनको रखा गया है एमडीएम मिड डे मील बनाने के लिए। ऑप्शन नंबर तीन में लिखा है enrolment of poor children in school has increased many times, कि गरीब जो बच्चे हैं उनकी जो एडमिशन है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है, एनरोलमेंट बढ़ चुकी है इन स्कूलों में। और ऑप्शन नंबर चार में लिखा है कि इससे क्या हुआ है कि जो reduce drop out rates in school, की स्कूल छोड़ने की दरों में कमी आई है। बच्चे पहले स्कूल जल्दी छोड़ देते थे बट अब ये जो दर है वो बहुत ज़्यादा कम हो गई है। सो चारों की बात करें तो पहली बात तो बिल्कुल ठीक लिखी है कि सारे बच्चे इकट्ठे बैठकर खाते हैं। दूसरी बात भी सही लिखी है कि काफ़ी सारी दलित वुमेन्स को एमडीएम बनाने के लिए रखा जाता है, जिसके कारण इनकी जो अपलिफ्टमेंट हुई है दलित वुमेन्स की वो भी देखने को मिली है। तीसरी बात लिखी है कि जो गरीब बच्चे हैं उनकी एडमिशन के नंबरों में बहुत ज़्यादा कह सकते हैं बढ़ोतरी देखने को मिली है और जिसके कारण ड्रॉप आउट्स होते हैं, बच्चे स्कूल में आते ही हैं, क्योंकि इनके पहले स्कूल छोड़ने का कारण ये होता था कि पेरेंट्स होते थे वो बोलते थे कि अगर बच्चा यहाँ पर स्कूल में जाएगा तो कमाएगा कैसे। तो इसकी वजह से क्या हुआ कि अब उनको एक टाइम की रोटी की तो चिंता नहीं होती थी ना कि चलो स्कूल में जाएगा इसी बहाने पढ़ लेगा और एक टाइम की उसको रोटी भी मिल जाएगी। सो ये जो चारों बातें लिखी हुई हैं ये चारों ही सही है। और तमिलनाडु वो पहला राज्य था, तमिलनाडु की अगर हम बात करें, तमिलनाडु वो पहला राज्य था जिसने एमडीएम को लागू किया था। इसके कामयाबी को देखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने मेरे को लगता है 2001 में ये कहा था सभी राज्य सरकारों को कि आप क्या करें, इन स्कीमों को अपने अपने स्कूलों में लागू करें, क्योंकि इसके जो बेनिफिट हमें देखने को मिले हैं पॉजिटिव हैं, इसलिए आप सभी स्कूलों में इसको लागू करवाएं सेंट्रल सरकार को। ये फिर एडवाइजरी जारी की गई थी। सो ये ऑप्शन नंबर तीन जवाब बिल्कुल सही है। इसके बाद हम चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न इंडियन जुडिशियल सिस्टम के बारे में पूछा जा रहा है। निम्नलिखित में से कौन सा प्रावधान भारतीय न्यायिक व्यवस्था की स्वतंत्रता सुनिश्चित करते हैं? हमने ये बात समझी थी, पढ़ी थी कि इंडियन जुडिशियल सिस्टम में इंडियन जुडिशियल सिस्टम की स्वतंत्रता बहुत ज़्यादा जरूरी है। अगर मान लीजिए हमारे सुप्रीम कोर्ट के जज या फिर किसी भी हाई कोर्ट के जज अगर स्वतंत्र नहीं होंगे तो वो जो फैसला लेंगे तो वो हो सकता है कि उसमें कोई ना कोई भेदभाव देखने को मिले, किसी शक्तिशाली पार्टी का उसमें कह सकते हैं कि फेवर किया हो उन लोगों ने। तो इससे बचने के लिए हमारे हमारे संविधान में सेपरेशंस ऑफ पावर की बात कही गई है कि सुप्रीम कोर्ट के जो जज होंगे उनके काम में कोई भी दखल अंदाजी नहीं करेगा। नीचे दिए गए कथनों को पढ़ेंगे और आप हमें बताएंगे कि इसका सही जवाब क्या होगा। The legislature is not involve in the process of appointment of जजेस, की जो न्यायाधीशों की नियुक्ति की प्रक्रिया होती है उसमें विधायिका शामिल नहीं होती। जो एमपी एमपीज होते हैं वो इसमें कोई भी इंटरफेयर नहीं कर सकते जब भी अपॉइंटमेंट किया जाता है जजों को। इनका जो टेन्योर होता है वो फिक्स होता है, फिक्स टेन्योर ऑफ जजेस, कि न्यायाधीशों का एक निश्चित कार्यकाल होगा। उसके बाद ऑप्शन नंबर सी में लिखा है parliament can not discuss the conduct of जजेस, कि न्यायाधीशों के आचरण की संसद में चर्चा नहीं की जा सकती। ऑप्शन नंबर चार में लिखा है the president administers the oath to the chief justice of supreme court, कि सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की शपथ राष्ट्रपति दिलाते हैं। आपने क्वेश्चन को दोबारा पढ़ना है और इसकी डिमांड देखनी है कि क्वेश्चन में क्या मांगा जा रहा है। इसमें इन्होंने कहा है इंडियन जुडिशियल सिस्टम की बात की है।
जिन बातों के कारण हमें पता लगेगा कि इंडिपेंडेंस दी गई है हमारे इंडियन जुडिशियल सिस्टम को, कि जिससे इंटरफेयर ना हो हमारा जो इंडियन जुडिशियल सिस्टम है। सो पहली बात तो सही है कि जो भी लेजिस्लेचर होते हैं वो इन्वॉल्व नहीं होते जब भी जजेस की अपॉइंटमेंट की जाती है, इनका फिक्स टर्म होता है, ये बात भी ठीक है। पार्लियामेंट क्या करनी क्या नहीं कर सकते कि जजों को नियुक्त कैसे किया जाना है, ये भी पार्लियामेंट में डिस्कस नहीं किया जा सकता। सो ऑप्शन तीनों सही हैं, बट ऑप्शन चार को देखेंगे, क्या president administer the oath to the chief justice of supreme court, सर्वोच्च न्यायालय के जो मुख्य न्यायाधीश को जो शपथ कौन दिलवाता है, राष्ट्रपति दिलवाते हैं। राष्ट्रपति दिलवाते हैं, ये बात यहां पर सही है, बट यहां पर थोड़ा सा आपको ये बात समझनी पड़ेगी कि ये बस एक प्रोटोकॉल है, इसकी वजह से इंडियन जुडिशियल सिस्टम के जजेस जो होते हैं उनकी इंडिपेंडेंस पर कोई फर्क नहीं पड़ता। सो, यहां पर सिर्फ इंडिपेंडेंस की बात कही गई थी। सो ऑप्शन नंबर डी को हम एलिमिनेट करेंगे और ये बात बिल्कुल सही है कि प्रेसिडेंट के द्वारा शपथ दिलवाई जाती है, बस ये प्रोटोकॉल होता है, ना कि कोई interference. So option number A B C सही होंगे, बट डी आपका यहां पर गलत होगा। सो ऑप्शन नंबर अगर आप चार देखेंगे, यहां पर ए बी सी की बात कही जा रही है और आप इसी को लगाएंगे टिक और यही आपका सही जवाब है। अगले प्रश्न को देखते हैं, इसमें क्या पूछा जा रहा है, the work performed by a homemaker goes unnoticed and unpaid as compared to the official work performed by an officer going lady who gets salary and respect. Examine the possible reason behind this. कि ऑफिस जाने वाली महिला जिसे वेतन एवं सम्मान मिलना मिलता है द्वारा निष्पादित ऑफिस संबंधी काम की तुलना में घरेलू महिला द्वारा निष्पादित काम अनदेखा तथा अद्वितीय जाता है। इसके पीछे के संभाव्य कारण की जांच कीजिए। मान लीजिए आपने दो लेडीज को देखा, एक तो घर में काम करती है, दूसरी जाती है ऑफिस को। चलो आप अपनी एग्जांपल ले सकते हैं, जैसे कि आप घरों में भी काम करते हैं, फिर उसके बाद आप स्कूलों में भी जाते हैं, बट यहाँ पर थोड़ी सी सिचुएशन अलग है। मान लीजिए एक लेडी है जो घर में सारा काम करती हैं, कोई बाहर जॉब नहीं की कर, करने जाते वो, बट एक लेडी है जो कि ऑफिस में भी जाते हैं और उनको उस काम के पैसे भी मिलते हैं। तो यहाँ पर ये बात कही जा रही है कि घर में जो काम करने वाली लेडी है उसका जो काम है उसको पैसे नहीं मिलते कोई भी, तो उसको कम समझा जाता है जब तुलना की जाती है, बट ऑफिस में काम करने वाली लेडी को सैलरी वगैरह भी दी जाती है। तो इसमें हम क्या रीज़न हम देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा है over valuation of official work की कार्यालय काम का अति मूल्यन, या फिर less time taken for household work की घरेलू काम के लिए कम समय लगाना, या फिर patriarchal setup of Indian society भारतीय समाज की पितृक व्यवस्था, या फिर devaluation of household work घरेलू काम की अवमूल्यन। सो ऑप्शन नंबर चार आपका सही होगा, क्योंकि घर वाले काम को काम समझा नहीं जाता काफ़ी सारे लोगों के द्वारा। एंड एक हमने लेसन पढ़ा था जिसमें मैंने आपको समझाया था SST के पाठ में कि कैसे एक एग्जाम्पल में एक घर की महिला द्वारा ये बात कही जाती है कि अगर मैं कोई काम नहीं करती तो आज सारा दिन आप घर चला कर देखिए। एक फीमेल के द्वारा हस्बैंड को जब कहा जाता है, जब उसका हस्बैंड सारा दिन काम करके देखता है तो वो कहता है एक्चुअल में हम ऐसे ही कम समझते हैं, घर के काम भी काफ़ी ज़्यादा काम होते हैं। सो ये हमारे आज के कुछ प्रश्न थे। उम्मीद मैं यही करूँगा आपको सारे प्रश्न समझ आ गए होंगे। एंड दोस्तों, जब भी हम प्रश्न करते हैं हिंदी में तो थोड़े थोड़े शब्द जो है वो मुँह से अटकते हैं। काफ़ी ज़्यादा चीज़ें मुझे पता होती हैं बट कई बार कुछ शब्द अच्छे से निकल नहीं पाते, बट धीरे धीरे 10-15 दिन में ये बातें एकदम आपको बिल्कुल पता नहीं लगेगा, सब कुछ सही हो जाएगा। बट आपने इन बातों पर ध्यान बिल्कुल नहीं देना, आपने बस ध्यान देना है कि जो हमने यहाँ पर कंटेंट समझा है उसको आप ध्यान से देख लें और समझ लें। और दोस्तों, अगर आपको ये क्वेश्चंस करने में समस्या आ रही है किसी टॉपिक को समझने में, तो ये सारी चीज़ें हम प्रीवियस वीडियोज़ में, आप चाहे तो तीन साल पुराने वाली एनसीईआरटी की वीडियोस अगर देखेंगे ना तो ये सारे प्रश्न बहुत ही अच्छे ढंग से सॉल्व हो जाएंगे। आप कॉरिलेट कर पाएंगे कि ये जो सारी चीज़ें हैं ये सारी किताबें एनसीईआरटी की किताबें में किताबों में ऑलरेडी दी हुई हैं। सो आपने उन वीडियोस को भी देख लेना है अगर आप ctet या फिर पीएसटेट में अच्छे नंबर लाना चाहते हैं। सो इसी बात पर हम वीडियो को करते हैं खत्म। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much for watching. God bless you all.